हलो फ्रेंज पधारोसा में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे चावल कीखी जो बहुत ज्यादा टेस्टी होती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है तो चलिए बनाते हैं मैंने यहां दो लीटर दूद लिया है अब इसे उबालाने तक गरम करना है दूद में उबाला गया है अब इसमें 160 ग्राम चावल डालना है जिसे मैंने 3-4 बार धो लिया है अब इसे मेडियम फ्लेम पर पकाना है दूद और चावल का हिसाब हमें इस तरह से रखना है कि 1 लीटर दूद में 80 ग्राम चावल लेना है चावल की मातरा ज्यादा होने पर खीर ठंडी होकर गाडी हो जाती है और चावल कम होने पर खीर ज्यादा ही पतली हो जाती है तो खीर बनाते समय सही मातरा का ध्यान जरूर रखें खीर को थोड़ी थोड़ी देर बाद मिलाती रहना है वरना खीर चिपक जाएगी लगबग 10 मिनट हो चुके हैं अब इसमें half teaspoon केसर डालनी हैं आप चाहें तो केसर की जगे केसरी food color भी डाल सकती हैं पीर को तब तक पकाना है कि चावल अच्छे से गल जाएं अब इसमें 160 ग्राम चीनी और एक चुथाई टीजपून इलाइची पाउडर डाल कर भीलाना है यानि जितने चावल लिये हैं उतनी ही चीनी डालनी है अब इसमें 2 टेबल स्पून घी डाल कर मिलाना है अब इसमें आदा कप कटेवे बादाम और पिस्ता डाल कर मिलाना है आप अपने टेस्ट के हिसाब से ड्राइफ फूर्स डाल सकते हैं अब लगबग 8 से 10 मिनट तक लो फ्लेम पर पकाना है पर थोड़ी थोड़ी देर बाद मिलाती रहना है प्लेप्स पाल कर लोड़ी प्याल कर दे शुरूब के लू़ीं झाल झाल अब फ्लेम बंद कर देंगे अब इस पर ढकन लगा कर 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे कीर तैयार है टेंक यू अबुद्चेश अबूबूग कर देंगे अबुद्चेश अबुद्चेश आ्पाइ कीर देंगे अबू़ अबूभ